सो सबसे पहले इनसे जाके पूछो social nation से कमेंट्स में पूछो कि अगर आपको क्रिएटर को चार पाँच मिनट ही देने हैं तो बुलाओ ही मत।
सो गाइस रिसेंटली मतलब कि thugesh गए थे social nation के शो में और वहीं पे भाई साहब जाने के बाद उन्होंने बताया है कि उनकी बहुत ही बड़ी बेइज्जती हो गई है और उसी को लेकर उन्होंने इंस्टाग्राम पर भी पोस्ट किया और वहाँ पे बहुत कुछ बोला है। उन्होंने बोला है कि भाई अगर क्रिएटर को पाँच मिनट ही देनी है तो फिर बुलाओ ही मत। तो इसके ऊपर उन्होंने बहुत सारा रिएक्ट किया है और बहुत मतलब कि उन्होंने बोला है, उनको हेट किया है। आप देखिए वो क्या बोलते हैं।
तो सबसे पहले इनसे जाके पूछो social nation से कमेंट्स में पूछो कि अगर आपको क्रिएटर को चार पाँच मिनट ही देने हैं तो बुलाओ ही मत, बुलाओ ही मत। या तो आप क्रिएटर को पे करो, क्रिएटर की कोई पे, किसी को पे तो कर नहीं रहे हो, फ्री में आ रहे सारे क्रिएटर्स, है ना? एंड या तो ऑडियंस से पैसा मत लो, सबसे बड़ी चीज़, बिकॉज ऑडियंस तो हमको देखने आ रही है, इतने लोग चीयर कर रहे हैं, इतने लोग हूट कर रहे हैं, लेकिन नहीं, उनकी भी कोई रिस्पेक्ट नहीं। चार मिनट में आप माइक बंद कर देते हो, तो ऑडियंस से पैसा मत लो ना। तो फिर तुम क्या दे रहे हो, किस, किसको सेटिस्फाई कर रहे हो? तुम ना हमको सेटिस्फाई कर रहे हो, ना तुम ऑडियंस को सेटिस्फाई कर रहे हो। Second thing, I know time constraints होते हैं शोज में, पाँच मिनट का टाइम होता है या व्हाटएवर, तो आप रिहर्सल क्यों लेते हो? ओके, आपने एक दिन पहले रिहर्सल ली पूरे परफॉर्मेंस की, जो भी पाँच मिनट का अगर परफॉर्मेंस है उसकी आपने रिहर्सल ली, जिसके लिए हमको थाने से अंधेरी जाना पड़ता है पाँच मिनट के परफॉर्मेंस के लिए, आधा दिन हमारा जाता है, ठीक है। ओके, वो परफॉर्मेंस हुई, वहाँ पर तो आपने देख लिया पूरा एक्ट, देख लिया ना। तो स्टेज पर आप बीच एक्ट में कैसे काट सकते हो माइक किसी का, खासकर जब वो स्टैंड अप कर रहा है, खासकर जब वो कुछ बोल रहा है। अब चलो ठीक है, डांस है, कोई अलग बात है, आपने ऑडियो बंद कर दिया, दे कैन लाइक हाथ जोड़ के निकल सकते हैं, लेकिन आपकी बीच लाइन में अगर आपका माइक बंद हो जाता है तो आप समझ सकते हो कैसी चीज़ होती है वो। माइक बंद हो गया, मुझे लगा कोई टेक्निकल ग्लिच है, उसके बाद उन्होंने लाइट्स भी बंद कर दी। तो मतलब अगर इतना डिसरिस्पेक्ट करना है तो मत बुलाओ क्रिएटर को।